खलारी में चोर ने टेंशन बढ़ा दी। एक डीजल चोर पकड़ा गया। लोगों ने चोर को पकड़ा, फिर उसे पीटा। जिसे हाथ साफ करने का मौका मिला, सबने मौका पाकर फायदा उठाया। फिर पुलिस पहुंची, पुलिस चोर को थाने ले आई और फिर चोर कोरोना पॉजिटिव निकल गया।
बबीता जी सच कह रही है, पतियों को भी व्रत रखना चाहिए। मैं भी रखूंगा बबीता जी के लिए।
हैं? हैं? क्या जेठा भाई?
फंस गया।
बबीता जी के कहने पर।
मौत को छू के टक से वापस आ सकता।
राम राम दोस्तों, क्या हाल चाल। बड़ों को नमस्ते, सत श्री अकाल और छोटों को मेरा ढेर सारा प्यार। And welcome back to the channel Sonu sinha Originals। तो चलिए मुद्दे की बात करते हैं और इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हाँ भैया, तो आज की इस वीडियो में मैं Instagram में अपडेट हुए एक न्यू फीचर रील के पिछवाड़े में कील डालकर उसकी सारी पोल खोलने वाला हूँ और आपको कुछ ऐसे सीक्रेट से रूबरू करवाने वाला हूँ जिसे सुनकर आपका अच्छा खासा मूड भी ऑफ हो जाएगा।
रुको जरा, सबर करो।
और अगर आप सोच रहे हो कि अच्छी अच्छी वीडियोस बनाकर रील पे अपलोड करने के बाद मैं फेमस हो जाऊंगा, तो सावधान, इतनी मेहनत करने से पहले इस वीडियो को सबसे पहले देख लो। हाँ भैया, TikTok के बैन होने से मुजरा करने वाले टिकटॉकियों के पिछवाड़े से निकलते आंसुओं की धार जहां रुकने का नाम नहीं ले रही है और चाइना को अपना मुंह बोला बाप मानते हुए दुख में अपनी ही सरकार को रातों रात फेमस हुई कुछ दीदियां जैसे गालियां दे रही है।
बूंद बूंद से तालाब भरता है ना, वैसे ही छोटे कलाकार से ही बड़ा कलाकार बनता है। मोदी जी, आपने TikTok बंद करवा के बहुत बड़ी गलती की। छी Modi ji, shame on you.
तो इनका ये अत्यंत पीड़ा दे दिल निचोड़म पिछवाड़े से खून निकलम वेदना हमारे Facebook के सीईओ मार्क जुकरबर्ग भैया से बिल्कुल भी देखा नहीं गया। तो TikTok के बैन होने के ठीक एक दिन बाद मार्क भैया ने TikTok की सौतन रील को Instagram में ऐड कर दिया,
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो?
ताकि रोते हुए TikTokers अपना मुजरा Instagram पे भी जारी रख सके। मार्क भैया, अगर शौचालय बनाना ही था तो अपने घर के पिछवाड़े में बना लेते, बेडरूम में बनाने की क्या जरूरत थी। अब रह रहकर बास तो वो मारेगा ही।
जली ना, तेरी भी जली ना।
अरे दो पल रहकर अच्छे से सोच ही लिया होता भैया कि आपके Instagram के ग्रोथ के लिए मीमर्स और यूट्यूब कम्युनिटी वालों ने क्या कुछ नहीं किया, तब तो आपने उनके लिए कुछ भी नहीं बनाया। मगर TikTok गरीब योजना के बैन होने के बाद आपने TikTokers के लिए Instagram पे रील्स मुजरा खाना खोल दिया। अरे ऐसे नहीं होता भैया, ऐसे मोहब्बत नहीं होती है।
मोहब्बत दो जगह से चलती है, ऐसे मोहब्बत नहीं चलती।
तो भैया सबसे बड़ा नुकसान होने वाला है हमारे इंडियन वीडियो शेयरिंग प्लेटफॉर्म बनाने वालों के लिए, क्योंकि इनका मार्केट तो खाने आ गई है INSTAGRAM REELS, और Instagram के पास इतना सारा ढेर सारा पैसा है कि वो अपना प्रमोशन कभी भी कहीं भी और किसी भी लेवल तक करवा सकती है। तो पता है ना, सबसे ज़्यादा नुकसान हमें ही होगा।
ठन ठन की सुनो झनकार, ये दुनिया है काला बाजार, ये पैसा बोलता है, ये पैसा बोलता है।
हाँ भैया, तो अगर अब भी रील्स के फीचर को समझने में आपको ढेर सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है तो नो प्रॉब्लम, क्योंकि मार्क भैया ने इंडिया से ही दो रुपए का एक प्रोफेशनल टीचर हायर किया है जो हमें रील्स के फीचर के बारे में ट्यूशन क्लासेस देगा।
पहली रील बनेगी, लोगों को सिखाते हो कि रील्स कैसे यूज करने हैं। सबसे पहले फीड्स पे आओ, लेफ्ट स्वाइप करो, नीचे देखो स्टोरी के राइट साइड रील्स लिख रखा है, भाई इसके ऊपर क्लिक कर दो। सबसे पहले आप गाना सेलेक्ट कर सकते हो, उसके नीचे स्पीड, उसके नीचे फिल्टर, यहाँ पे आप टाइमर सेलेक्ट कर सकते हो और काउंटडाउन चल जाएगा ताकि आप बिना हाथ हिलाए ढुमका।
तू तो बेटा टेंशन ना ही ले, तेरी TikTok वाली आदत INSTAGRAM पे भी नहीं जाने वाली है। तीन डॉट पे क्लिक करो, सेकंड ऑप्शन में जाओ, पूरी वीडियो देखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल पे विजिट करो। तेरा यही हाल है, तेरे फॉलोअर्स पहले भी आते थे और यहाँ भी आएंगे। शकल चमका चमका कर चमका चमका कर जो तूने फॉलोअर्स पाना स्टार्ट किया है ना, पता नहीं लोग आते भी हैं।
Wait a minute. Who are you?
और दूसरा सबसे बड़ा नुकसान होने वाला है उन छोटे क्रिएटर्स को जो अपना खुद का ओरिजिनल कंटेंट बनाते थे। ऐसे लोग इतने आसानी से फेमस नहीं होने वाले हैं, इनकी वीडियोस इतने आराम से शेयर नहीं होने वाले हैं, क्योंकि INSTAGRAM पे उन्हीं के वीडियो सबसे पहले शेयर किए जाएंगे जो पहले से INSTAGRAM पे फेमस है, जिनके पहले से ही 200 के 300 के फॉलोअर्स पहले से ही हैं, जिनके अकाउंट में पहले से ही ब्लू टिक लगे हुए हैं। तो आप ही बताओ, INSTAGRAM सबसे पहले इन लोगों का वीडियो पहले शेयर करेगा कि हमारे या आपके जैसे जिनके पास 300 फॉलोअर्स भी नहीं है। पता नहीं मार्क भैया को ये भांग भोसड़ा करने की क्या ज़रूरत थी। अगर उनको TikTok जैसा ही कुछ करना था तो रील्स को एक अलग ऐप बनाकर लॉन्च कर देते।
चल भोसड़ी के।
पहले ही INSTAGRAM में फोटोज़ का ऑप्शन है, स्टोरीज़ का ऑप्शन है, लाइव आ सकते हो, आईजीटीवी का ऑप्शन है, एक मिनट का वीडियो डाल सकते हो, पंद्रह सेकंड का वीडियो डाल सकते हो। तो अब ये रील्स को ऐड करने की क्या ज़रूरत थी? तो मुझे लगता है आने वाले वक्त में मार्क भैया इसमें news reporting भी करवाएंगे, मोदी जी यहीं पे लाइव करेंगे, जितने भी पॉलिटिशियन है सब यहीं पे आके बोलेंगे। अब मतलब कि हर चीज़ आने वाले वक्त में INSTAGRAM पे होगा, Facebook का भी काम यहीं पे कर लेंगे, व्हाट्सएप का भी काम यहीं कर लेंगे, सब कुछ यहीं कर लेंगे।
चूतिया लिखा है क्या?
मगर INSTAGRAM में इस रील फीचर के ऐड होने से लॉन्ग टर्म में INSTAGRAM पे बहुत क्रिंज बढ़ने वाला है और यहाँ भी इतना ज़्यादा हेट बढ़ जाएगा कि INSTAGRAM का भी हाल आने वाले वक्त में TikTok जैसा ही हो जाएगा। मगर यहाँ पे कुछ अच्छे लोग हैं, कुछ मैच्योर लोग भी हैं। अगर TikTok जैसा वीडियो यहाँ पे बनकर आएगा तो लोग गाली देने से भी नहीं चूकेंगे। अगर मुझसे पूछा जाए तो मार्क जुकरबर्ग ने ये सही नहीं किया रील्स को INSTAGRAM में ऐड करके। अगर पैसा कमाने का बात होता तो मार्क भैया सीधा एक अलग ही ऐप लॉन्च कर देते। पता नहीं क्या चल रहा है उनके दिमाग में।
मालूम पड़ा ये खेल इन सब चूतियों से, आपसे, मुझसे बड़ा है।
तो चलिए देखते हैं INSTAGRAM रील से वीडियोस के कैसे रुझान आ रहे हैं।
ओए सुन, तू ना बहुत क्यूट है, सच में, कसम से यार, अरे तेरी कसम। और अभी ना तेरे को हग करने का मन कर रहा है बहुत जोर से,
अब सूतरी के, अब यहाँ भी प्यार के नाम पे ज्ञान ना पेलो बे। और इतना फिल्टर लगाया हो, इतना फिल्टर लगाया हो कि मार्बल के माफिक तुम्हारा फेस चमक रहा है। और ये लिपस्टिक किसकी लगाए हो बे, मम्मी की या बहन की? और हमें जिंदगी ने इतना पेला है, इतना पेला है कि अब किसी के मोटिवेशन की
जरूरत ही नहीं है, जरूरत ही नहीं है।
तो अब हम लास्ट वीडियो देखने वाले हैं मेरे पर्सनल फेवरेट मिस्टर बेरोजगार फैजू की, जिन्होंने पहली बार अपनी पहली वीडियो डाली रील्स पे। तो चलिए देखते हैं वो कौन सी वीडियो है।
Hi. Hi to the tiger. Hi to the tiger. Tiger. Sorry, lion.
Lion.
Lion. Tiger.
मेले हो।
हक दिया ना अपने पहले ही वीडियो में। जब वीडियो अपलोड करते हो तो पता नहीं चलता है कि इस वीडियो को अपलोड करना चाहिए या नहीं अपलोड करना चाहिए, फिर से वीडियो बना लूँ, उतना दिमाग काम नहीं करता आपका। मतलब कुछ भी रिकॉर्ड किया, अपलोड कर दिया, अब लो झेलो, अब तैयार रहना। इस वीडियो को भी लोग यूज़ करेंगे अपने वीडियो में मीम के जैसे ही। अरे इससे बढ़िया वीडियो तो मेरा दोस्त बिट्टू बना लेता है छैया छैया वाले फ़ोन से। हम्म, हाँ भैया, तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना और comment तो करना ही करना, क्योंकि आप जब comment करते हो ना तो मुझे बहुत अच्छा फील होता है, क्योंकि जब मैं इतने प्यार से इतने मेहनत से वीडियो बनाता हूँ और आप comment करते हो, अपने दिल की फीलिंग रखते हो, और जब मैं पढ़ता हूँ तो मुझे बहुत अच्छा फील होता है। तो प्लीज़ comment ज़रूर करना। और हमारा वन थाउजेंड सब्सक्राइबर का ये फैमिली बहुत जल्द कंप्लीट होने वाला है, तो प्लीज़ जितने लोगों ने अभी तक Subscribe नहीं किया तो Subscribe ज़रूर करना और शेयर करो यार, खुद देखकर सेल्फी जैसा चले मत जाओ, अपने लोगों में अपने परिजनों में इसे बहुत शेयर करो प्लीज़, आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। और एक ज़रूरी बात, इस वीडियो का एम रखते हैं दो सौ लाइक, तो जितने लोग देखते हो कम से कम दो सौ लोग भी देखते हो ना, हंड्रेड लोग भी देखते हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करो, कम से कम दो सौ लाइक तो कंप्लीट होने ही चाहिए। और आगे भी बहुत ढेर सारी मचांड वीडियो आने वाली है। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, signing off, Sonu sinha Originals.